हेलो एवरीवन, नमस्कार। Welcome back to learn with Simran. आशा करती हूँ आप सभी सेफ हैं, स्वस्थ हैं, अच्छे हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे world history in twentieth century का फर्स्ट टॉपिक। ये हमारी यूनिट वन है और यूनिट वन का इकलौता और इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि है कि world history क्या है, what is world history. या क्वेश्चन आ सकता है कि डिस्क्राइब world history, या फिर आप world history से आपका क्या तात्पर्य है, विश्व इतिहास क्या है। ठीक है, तो कुछ भी आए पेपर में, किसी भी तरीके से क्वेश्चन फ्रेम हो, आपको यही आंसर लिखना है। तो शुरू करते हैं, राइट। तो world history यानी कि विश्व इतिहास। विश्व इतिहास को जानने से पहले हमें जानना होगा कि इतिहास क्या है, यानी हिस्ट्री क्या है। देखो, अगर हम आमतौर पर बात करें, जनरली हम सभी को पता है कि हिस्ट्री क्या है, कि जो पास्ट में हुआ है, जो पूर्व में हुआ है, वो सभी क्या होता है, वो सभी हमारी हिस्ट्री कहलाती है। यानी कि ये वीडियो शुरू करने से पहले जब मैंने ये सब पढ़ा तो वो भी मेरी हिस्ट्री में चला गया, यानी वो भी मेरे पास्ट में चला गया। ठीक है, तो कोई भी एक्शन, कोई भी क्रिया जो पूर्व में की गई हो, वो सभी किस में आ जाती है, वो सभी इतिहास बन जाती है, वो सभी क्या बन जाती है, हिस्ट्री बन जाती है। ये तो हो गई आमतौर पर बात। अब जानते हैं हिस्ट्री क्या है। अगर हम हिस्ट्री को कहें कि अगर एक प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें तो एक फिलोसोफर रहे हैं बर्खास्त, एक हिस्टोरियन रहे हैं, उन्होंने एक डेफिनेशन दी है। बर्खास्त जी ने कहा है कि it is the record of what one age finds worthy of note in another. ठीक है, यानी कि एक समय पर क्या वर्दी, यानी क्या ऐसा पाया गया कि जो बहुत ज्यादा कीमती था, यानी कि पहले के समय में हमें क्या ऐसी चीज मिली जो हमारे लिए आज की जनरेशन के लिए, या फिर आज जो नया विकास हो रहा है, जो नई डेवलपमेंट्स हो रही है, उनके लिए क्या इतिहास में ऐसा रहा, वो सभी मिलकर क्या कहलाता है, वो सभी हिस्ट्री कहलाता है, ऐसे इवेंट्स। फिर एक आए जॉनसन, जॉनसन ने कहा history is everything that ever happened, यानी इतिहास वो सब है, हिस्ट्री वो सब है जो कुछ भी हमारे पास्ट में हुआ है। ये हो गई हमारी सिंपल और आसान भाषा वाली डेफिनेशन। ठीक है, तो अब हिस्ट्री को और क्या कहा जाता है, history is the study of past life, यानी कि पूर्व जीवन की जो भी पढ़ाई होती है, जो स्टडी होती है, उसको क्या कहा जाता है, उसको हिस्ट्री कहा जाता है। इन ऑल एस्पेक्ट, अब हर एस्पेक्ट में ये पढ़ी जाएगी, हर पहलू से ये पढ़ी जाएगी। जरूरी नहीं है कि हम सिर्फ ये पढ़ें कि पहले इकोनॉमिकली कैसा था, आर्थिक रूप पढ़ा सिर्फ हमने हिस्ट्री का, नहीं, हमें हर एस्पेक्ट, हर पहलू को पढ़ना है, जानना है, वो कहलाता है हमारा इतिहास। ठीक है, यानी कि जो भी पूर्व लाइफ के अंदर, पास्ट लाइफ के अंदर जो भी इवेंट्स हुए हैं, हर एस्पेक्ट के, जब हम उनको स्टडी करते हैं, वो स्टडी हिस्ट्री कहलाती है। ओके, उसके बाद अब जो ये हिस्ट्री है, जो हमने कहा कि स्टडी है, अब ये स्टडी जो है, ये स्टडी ह्यूमन की है। किसकी स्टडी है? मनुष्य की है, ह्यूमन की है कि ह्यूमन किस तरीके से इवोल्व हुआ, किस तरीके से जो ह्यूमन है वो कैसे एक होमोसेपियन से एक इंसान बनते हुए आया है, कैसे एक एनिमल से, कहते हैं ना कि बंदर से इंसान बना है, तो वो किस रूप में बना है, किस तरीके से वो इवोल्व हुआ है, वो सभी हम किसमें पढ़ते हैं? वो सभी हम इतिहास हिस्ट्री में पढ़ते हैं, ठीक है। अब उसके बाद देखो हिस्ट्री में क्या क्या पढ़ा जाता है। हिस्ट्री में पढ़ा जाता है when, what and how, कि कब हुआ, क्या हुआ और कैसे हुआ, ये सब चीजें पढ़ी जाती है। जैसे हमने पढ़ा कि भाई आग का आविष्कार कैसे हुआ, फायर का आविष्कार कैसे हुआ, तो पहले हम जानेंगे कि क्या आग का आविष्कार कब, कितने साल पहले हुआ, वो हमने जाना। फिर उसके बाद हाउ, कैसे हुआ, कि भाई पत्थर को पत्थर से गलती से टकराया, चिंगारी निकली तो पता लगा कि ऐसे तो आग जल सकती है, ठीक है। तो ये चीजें हैं, ये मेन एस्पेक्ट्स हैं जो हम इतिहास के अंदर, हिस्ट्री के अंदर पढ़ते हैं। उसके बाद आगे चले तो हिस्टोरियंस जो होते हैं, अब हिस्टोरियंस कौन होते हैं, इतिहासकार कौन होते हैं? जो लोग इतिहास को पढ़ते हैं, जो लोग हिस्ट्री को पढ़ते हैं, उसके बारे में नई नई चीजें हमें बताते हैं, डिस्कवरीज बताते हैं, उनको हम इतिहासकार या हिस्टोरियन कह देते हैं, ठीक है। अब जो हिस्टोरियंस हैं वो क्या क्या मतलब पास्ट के एविडेंस को निकालने के लिए, यानी कि पूर्व जो जीवन रहा है उसके बारे में अलग-अलग एविडेंस निकालने के लिए क्या करते हैं, इसके लिए उनके पास अलग-अलग मेथड्स होते हैं, अलग-अलग प्रक्रियाएँ होती हैं जिनका वो इस्तेमाल करते हैं, उनको इवैल्यूएट करते हैं, उनका मूल्यांकन करते हैं, अलग-अलग चीजें। अब वो अलग-अलग जो चीजें हैं, वो स्रोत, जो सोर्सेज हैं, जो एविडेंस है, वो क्या-क्या हैं। अगर हम बात करें एविडेंस की, तो एविडेंस हमें मिलते हैं, जैसे कोई बहुत सारे रिटर्न डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, जैसे कि मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिलती हैं, मनुस्मृतियां मिलती हैं ना, मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिलती हैं। उसके अलावा हमें मिलते हैं बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं। डॉक्यूमेंट्स के अलावा बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग्स, जैसे पुराने पुराने जो मंदिर हैं, मंदिरों को देखकर, या बहुत सारी केव्स हैं, गुफाएँ हैं, है ना, उन सभी को देखकर जो हिस्टोरियन है, जो इतिहासकार है, वो इतिहास की रचना करते हैं कि भाई अगर ये केव ऐसी है या इस पे ये लिखा हुआ है तो हो सकता है इतिहास में ऐसा हुआ होगा, ठीक है। तो ये कुछ हो गए सोर्सेज या ये एविडेंस हो गए, ठीक है। तो एविडेंस में आ जाएगा हमारा बिल्डिंग्स आ जाएँगी, रिटर्न डॉक्यूमेंट्स आ जाएँगे, साथ ही साथ आर्टिफैक्ट्स जो भी हमें चीजें वहाँ से मिलती हैं, ठीक है, साथ ही साथ फोटोग्राफ्स या फिर ऐसी पेंटिंग्स, जैसे कि अजंता एलोरा केव्स के अंदर हमें इतनी सारी पेंटिंग्स मिली हैं, है ना, और इतनी सारी केव्स हैं या और मतलब इतनी सारी अलग अलग चीजें मिली हैं कि कह सकते हैं कि पूरी विरासत जो है हमें जानने को मिल जाती है छोटी छोटी चीजों से ही, है ना। जैसे कहीं पर चावल का टुकड़ा मिला है, कहीं पर गोट या शीप की हड्डियां मिली हैं, तो वो सभी क्या करती है, वो सभी हिस्टोरियंस की मदद करती हैं इतिहास की रचना करने में, ठीक है। अब उसके बाद आगे चलते हैं, हिस्ट्री शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है। हिस्ट्री शब्द जो है वो आया है एक ग्रीक वर्ड से। ग्रीक वर्ड था हिस्टोरिया। हिस्टोरिया का मीनिंग होता था इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो एक हिस्टोरिया वर्ड था ग्रीक का जिसका मतलब था इंफॉर्मेशन, उससे हमने निकाला हिस्ट्री, यानी कि अब किसकी इंफॉर्मेशन, पूर्व काल की जो इंफॉर्मेशन होती है वो कहलाती है हिस्ट्री, वो कहलाती है इतिहास, ठीक है। अब उसके बाद डेफिनेशंस हमने जान ली, तो अभी तक जो भी हमने डिस्कस किया है उसका निष्कर्ष क्या निकल के आता है, उसका निष्कर्ष ये निकल के आता है कंक्लूजन कि जो हिस्ट्री है, history is the scientific study, ठीक है, ये एक वैज्ञानिक स्टडी है ऑफ पास्ट हैपनिंग, कि पहले क्या क्या हुआ, क्या क्या चीजें हुई, क्या क्या उत्पत्तियां हुई, उनकी स्टडी होती है इन ऑल द आस्पेक्ट की हर एक आस्पेक्ट के साथ in light of present happening, और साथ के साथ ये भी कि पास्ट में ऐसा था तो प्रेजेंट में क्या है, है ना। जैसे पास्ट में पत्थर से आग जलाई तो अब हम आग कैसे जलाते हैं, अब तो माचिस भी आ गई, लाइटर आ गया, कितनी सारी नई नई इन्वेंशंस हो गई हैं। तो जो पुरानी हैपनिंग्स हुई थी, जो पुरानी चीजें हुई थी, उनके साथ जब हम प्रेजेंट को भी लेके चलते हैं तो वो कुल मिलाकर के हमारा इतिहास, हमारी हिस्ट्री कहलाती है, ठीक है। अब हिस्ट्री हमने जान लिया, I hope अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब जानते हैं world history क्या है, यानी विश्व इतिहास क्या है। तो अगर हम देखो हिस्ट्री के आगे विश्व लगा दिया तो मतलब पहले तो हम पढ़ रहे थे कि हिस्ट्री ह्यूमंस की हिस्ट्री, लेकिन अब किसकी हिस्ट्री है, विश्व की हिस्ट्री है, वर्ल्ड की हिस्ट्री है। अब सिर्फ वर्ल्ड में ये नहीं होगा कि अगर मैंने कहा कि हमें विश्व की हिस्ट्री पढ़नी है, पढ़नी है तो हम सिर्फ देशों के बारे में पढ़ेंगे, नहीं। world history के अंदर भी हम ह्यूमन डेवलपमेंट, मानव विकास के बारे में पढ़ते हैं कि ह्यूमन के जो और एस्पेक्ट है, अब जो मनुष्य के और एस्पेक्ट है और जो आयाम है और जो पहलू है वो सब क्या है, इकोनॉमिक, आर्थिक हो गया, ठीक है, फिजिकल हो गया, शारीरिक हो गया, किस तरीके से विकास हुआ है, किस तरीके से देश, अब देश क्या है, देश के अंदर मनुष्य है तभी तो वो देश है, ठीक है। तो ऐसे ही तो हम कह सकते हैं कि जो world history है वो भी हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन ही है, ठीक है। अब world history को ग्लोबल हिस्ट्री भी कहा गया है, ठीक है। ग्लोबल हिस्ट्री क्यों कहा गया है, क्योंकि वर्ल्ड क्या है, पूरे ग्लोब पर जो भी चीजें हैं, जो भी चीजें वो मिलकर क्या बनाती है, वो हमारा वर्ल्ड बनाती है। तो world history को ग्लोबल हिस्ट्री भी कहा गया है, ठीक है। अब world history है, world history की डेफिनेशन अगर लिखने को आए तो हम विश्व इतिहास में यानी world history में ये लिख सकते हैं कि विश्व इतिहास इतिहास की वो पढ़ाई है जो हम वैश्विक स्तर पर करते हैं, ठीक है। World history is the historical study from a global perspective, ठीक है। अब उसके बाद आ जाता है कि अब जो world history है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, मतलब पहले तो हम नॉर्मल हिस्ट्री पढ़ रहे थे कि भाई ये हुआ ये हुआ, लेकिन अब इसको वर्ल्ड लेवल पर हमने कैसे पढ़ना शुरू किया, तो ये जो शुरुआत हुई थी, ये शुरुआत तो हुई थी एटीन सेंचुरी में ही, ठीक है, अ, नहीं शुरुआत हुई थी सिक्सटीन सेंचुरी में, एटीन सेंचुरी में आते आते अठारहवीं शताब्दी में आते आते इसको थोड़ा बूस्ट मिला था, ठीक है। और जो इसकी अच्छे तौर पर जो पढ़ाई की जाने लगी या इसको प्रैक्टिस किया जाने लगा वो थी हमारी बीसवीं शताब्दी, ठीक है। तो हुआ क्या था कि पहले के समय में जो इतिहास था वो केवल यूरोपियन, अ, यूरोपीय जो हमारा कॉन्टिनेंट है उसकी जो यूरोपियन कंट्रीज जो थी सिर्फ उनका इतिहास पढ़ा जाता था पहले, ठीक है। पहले एशिया अफ्रीका किसी की भी स्टडी नहीं की जाती थी, किसी के भी इतिहास के बारे में जानकारी नहीं दी जाती थी, चाहे वो किताब हो, चाहे वो उनके बारे में बात हो या उनको लेकर के एफर्ट्स करने हो हिस्टोरियंस के द्वारा, कुछ नहीं था, ठीक है। तो पहले सिर्फ यूरोपियन हिस्ट्री थी। फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या किया जाने लगा, धीरे धीरे क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक <coughs> सॉरी। तो उसके बाद क्या हुआ कि वर्ल्ड वॉर वन हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, तो उसके बाद क्या हुआ, जो डोमिनेशन था यूरोप का वो डोमिनेशन कम हुआ और अदर जो कंट्रीज थी वो भी उभर करके आने लगी। तो जब वो उभर करके आने लगी और यूरोप का डोमिनेशन खत्म हुआ तो उसके बाद से जो और कंट्रीज हैं उनके बारे में भी पढ़ा जाने लगा, उनके कल्चर के बारे में भी पढ़ा जाने लगा, उनका कैसे कैसे, अ, इवोल्यूशन हुआ है उसको भी पढ़ा जाने लगा। साथ ही साथ जो यूरोसेंटर, अ, यूरोसेंट्रिज्म है, ये एक टर्म है, ये आपको पेपर में जरूर लिखनी है, यूरोसेंट्रिज्म यानी कि यूरोपीय देशों की जो, अ, एक वो थी ना कि डोमिनेट करते थे वो, ठीक है, वो चीज जो है वो खत्म हो गई थी यूरोसेंट्रिज्म, और अब जो स्टडी थी हिस्ट्री की वो world history हो गई थी, ठीक है। अब देखो, अब जो world history है उसका एम क्या है, उसका उद्देश्य क्या है। world history का उद्देश्य है, एम है, the aim is to see history of humans, की मनुष्य की इतिहास को जानना एज अ सिंगल, एक मनुष्य को ही जानना, मतलब ये नहीं करना हमें कि वो मनुष्य इस देश का है या उस देश का है, या अगर हम world history पढ़ रहे हैं तो हम, हम कंपेयर करके पढ़ेंगे कि इंडिया का ऐसा था, अ, और क्या कहते हैं ऑस्ट्रेलिया का ऐसा था या अफ्रीका का ऐसा था, नहीं, हमें ह्यूमन को ह्यूमन के तरीके से ही पढ़ना है। To see history of humans as single rather than a collection of particular stories of different communities, यानी कि उसको किसी से रिलेट नहीं करना है, मनुष्य, अ, का मतलब ऐसे नहीं करना है कि इलिटरेट लोगों का ऐसे हुआ, लिटरेट लोगों का ऐसे हुआ, नहीं, मनुष्य मनुष्य है, ठीक है। अब उसके बाद आता है कि जो world history है, जो विश्व इतिहास है, वो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स से डिफरेंट है। कई बार हम कह देते हैं कि भाई हम world history पढ़ रहे हैं तो हम बहुत सारे देशों को कंपेयर कर रहे हैं, तो world history भी कंपैरेटिव पॉलिटिक्स है, नहीं, ये अलग है। world history और कंपैरेटिव हिस्ट्री अलग है। world history के अंदर हम सिर्फ चीज़ों की स्टडी करते हैं, चीज़ों के बारे में सिर्फ जानते हैं। वहीं जो कंपैरेटिव हिस्ट्री है वहां पर हम क्या करते हैं, वहां पे हम अलग-अलग देशों के कल्चर्स का, अलग-अलग देशों के हाव भाव का, अलग-अलग देशों के राजनीतिक स्तरों का हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं, ठीक है, उनका, अ, वो करते हैं, उनको कंपेयर करते हैं कि कौन से में क्या है और कौन से में क्या चीज़ें अलग हैं या सिमिलर है, समान है, ये देखते हैं, ठीक है।
अब उसके बाद एक बार थोड़ा सा world history की हिस्ट्री को पढ़ते हैं कि world history का एवोल्यूशन कैसे हुआ, विकास कैसे हुआ। तो 1960s में मैंने बताया शुरू हो गया था, 1980s में जाकर के इसको थोड़ा सा बूस्ट मिला था। तो हुआ क्या था कि world history एसोसिएशन बनाई गई थी, ठीक है, world history एसोसिएशन एक ग्रुप बना था जिसके अंदर जो भी world history को पढ़ने वाले लोग थे वो सब एक साथ मिलकर के आगे आए थे, सामने आए थे। उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ में ग्रेजुएट प्रोग्राम शुरू हो गए थे हिस्ट्री के, यानी world history को पढ़ा जाने लगा था यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, एज अ सब्जेक्ट इसको इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। और उसके बाद जो अगला डेकेड था, ठीक है, अगले दशक में क्या हुआ, इसकी किताबें छपने लगी, world history की क्या छपने लगी, किताबें छपने लगी। इसका एग्जाम्पल एक सबसे इंपॉर्टेंट है, पेपर में जरूर लिखना है, विलियम मैकनील, ठीक है, विलियम मैकनील थे, उनको पायनीर कहा गया है, यानी कि सबसे बड़ा दर्जा दिया गया है उनको world history को, मतलब अलग अलग जगहों पर पहुंचाने के लिए, एक अलग लेवल का दर्जा देने के लिए विलियम मैकनील, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक किताब लिखी थी world history के ऊपर, और ये जो किताब थी इसके अंदर इन्होंने सिर्फ ये नहीं लिखा कि वेस्ट का किस तरीके से जो है उद्भव हुआ है, वेस्ट किस तरीके से राइज किया है वेस्ट ने, बल्कि इन्होंने world history के अंदर पहली बार और चीज़ों का भी जिक्र किया था, जैसे कि प्लेग कैसे हुआ, ठीक है, या पॉपुलेशन मूवमेंट जो हुई थी, उन सभी का जो है इन्होंने इस किताब के अंदर उल्लेख किया था, इस किताब के अंदर मेंशन किया था, ठीक है। तो world history सिर्फ यहाँ तक लिमिटेड नहीं है, सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं है कि कौन देश क्या कर रहा है, बल्कि इसके अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। देश की संस्कृति क्या है, कल्चर क्या है, देश के अंदर क्या पॉपुलेशन है, देश के लोग क्या चाहते हैं, देश के अंदर क्या रेवोल्यूशन छिड़ा हुआ है, सब कुछ world history के अंदर, विश्व इतिहास के अंदर पढ़ा जाता है, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं कि world history को मैक्रो हिस्ट्री भी कहा गया है, ठीक है। विश्व इतिहास को क्या कहा गया है, मैक्रो इतिहास कहा गया है। यानी कि जो world history है, मैक्रो यानी बहुत बड़ा, बहुत ही विशाल, ठीक है, और माइक्रो होता है छोटा। यानी कि जब हम किसी चीज को छोटे स्तर पर पढ़ते हैं तो सिर्फ हमने मोटा मोटा जान लिया, लेकिन मैक्रो होता है जब उसी को हम बड़े स्तर पर पढ़ते हैं। तो world history को, विश्व इतिहास को मैक्रो इतिहास यानी बड़ा इतिहास भी कहा गया है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो ह्यूमन हिस्ट्री है, जो मनुष्य का इतिहास है, उसको हम एक कंट्री की बाउंड्री को क्रॉस करके पढ़ते हैं, कि सिर्फ एक कंट्री कंट्री का नहीं पढ़ते हम, हम पूरे विश्व का पढ़ते हैं विश्व इतिहास के अंदर, ठीक है। इसीलिए world history को मैक्रो हिस्ट्री भी कहा गया है, ठीक है। और इसके अंदर जो प्री मॉडर्न है उनको भी, और जो पोस्ट मॉडर्न है, सभी टॉपिक्स को इंक्लूड किया जाता है world history के अंदर, विश्व इतिहास के अंदर। तो ये था हमारा topic world history. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा विश्व इतिहास। मैंने कोशिश की है बहुत आसानी से समझाऊं। तो अब लास्ट में एक कंक्लूजन के तौर पर जान लेते हैं कि हिस्ट्री यानी इतिहास क्या है। It is the construction of memories, कि जब हम पुरानी स्मृतियों को इकट्ठा करते हैं, उनको बनाते हैं, एंड एविडेंसेस, और जो उसके क्या हैं, उसके कुछ एविडेंस है, यानी कि उसके कुछ हमारे पास सोर्सेज हैं in regard to peoples happening in the past, कि जो जो लोगों के साम, साथ हुआ पूर्व काल में, जो भी चीज़ें हुई, जब हम उन चीज़ों की स्मृतियों को इकट्ठा करते हैं, उनके एविडेंसेस को इकट्ठा करते हैं, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है हमारा विश्व इतिहास कहलाता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक विश्व इतिहास, world history. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Thank you so much for watching this video and please do like, share and subscribe to my channel. अपने दोस्तों को शेयर करिए ताकि वो भी अच्छे से पढ़ पाएँ। और अगर आपकी अभी भी कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में नीचे मेंशन कर सकते हैं। Thank you so much for watching.